राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है सबक। कंचन के ससुराल में उसकी सास गिरजा जी के साथ दो ननद हिना और मीना भी रहती है। कंचन और उसका पति रवि दोनों जॉब करते हैं और घर की जरूरतों को पूरा करने में लगे रहते हैं। लेकिन हिना और मीना को इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उनके भैया और भाभी घर चलाने के लिए कितनी मेहनत कर रहे हैं और उनकी माँ उनकी शादी के फिक्र में गुली जा रही है। दोनों नंदे बड़ी ही मनमौजी है। एक दिन कंचन अपना फोन रवि को दिखाते हुए कहती है, रवि देखो ना, मुझे ये साड़ी बहुत पसंद है। कुछ दिनों से सोच रही हूँ इस साड़ी को लेने के लिए, अभी बुक कर देती हूँ। नहीं कंचन, रहने दो, तुम्हारे पास है तो सही इतनी साड़ियाँ, अब क्या साड़ियों की दुकान खोलोगी? तो क्या हुआ, मेरे पास एक भी ऐसी साड़ी नहीं है। देखो ना कितना अलग डिजाइन है इस साड़ी का और ये कितनी सुंदर है। प्लीज रवि लेने दो ना। देखो कंचन, पैसे बचाना सीखो, हमारे घर में दो दो जवान लड़की बैठी है, अगर ऐसे ही फिजूल खर्च करते रहे तो हो गई उनकी शादी। इतने में हिना और मीना बाहर से आती है। हाय भैया, हेलो भाभी, अरे कहाँ से आ रही है दोनों बहनों की जोड़ी? भैया हम ड्रेस खरीदने के लिए गए थे, भैया बहुत मजा आया, मैंने तो अपने लिए तीन ड्रेस खरीदी है। और फिर हिना कहती है, मैंने तो बस दो ही खरीदी है, पर हाँ मैंने साथ में मैचिंग ज्वेलरी भी ले ली है, देखो ना कितनी सुंदर है। हिना और मीना की शॉपिंग देखकर कंचन ने अपने पति को घूर कर देखा और वहां से चली गई। रवि उसे मनाने के लिए उसके पीछे पीछे जाता है। अरे कंचन सुनो तो, रुको जरा, मेरी बात सुनो। मुझे नहीं सुननी आपकी कोई भी बात, आप जाओ यहाँ से और जाकर अपनी बहनों की ज्वेलरी और ड्रेस देखो। कंचन रवि की एक भी बात नहीं सुनती है और वहां से चली जाती है। अगले दिन सुबह कंचन सबके लिए नाश्ता बनाकर ऑफिस जाने के लिए तैयार होती है और उसके बाद सभी एक साथ बैठकर नाश्ता कर रहे थे कि तभी हिना कहती है, भाभी ये क्या रोज रोज एक ही तरह का नाश्ता बनाती हो, मुझे नहीं खाना ये सब, मुझे भी नहीं खाना ये बोरिंग नाश्ता, मैं बाहर से कुछ ऑर्डर कर देती हूँ। अरे मेरे पास इतना समय नहीं है कि मैं तुम सबकी फरमाइश का खाना बनाती रहूँ। बहू इसमें फरमाइश की क्या बात है, रोज रोज एक ही तरह का खाना खाने का मन नहीं करता तो कुछ अलग बना दिया करो। सास की बात सुनकर कंचन मुंह में ही बड़बड़ाती है।
इतना ही अच्छा खाने का मन करता है तो अपनी बेटियों से ही बनवा लिया करो। क्यों बहू, कुछ कहा तुमने? नहीं माँ जी, मेरी इतनी हिम्मत कहाँ कि मैं कुछ कहूँ। मुझे सुबह ऑफिस के लिए निकलना होता है, जल्दी जल्दी में जो भी समझ आता है वही बना देती हूँ। बहू, जवाब तो तेरे पास हर बात का होता है, पर हाँ, कल से कुछ ऐसा बनाना जो मेरी बेटियां भी खा सके। इसके बाद कंचन खाना खाकर ऑफिस के लिए निकल जाती है। शाम को ऑफिस से आते ही कंचन ने कपड़े धोने की मशीन लगा ली, पर अभी कपड़े आधे ही धुले थे कि मशीन खराब हो जाती है। ये क्या हो गया मशीन को, लगता है फिर से खराब हो गई। अब ये बचे हुए कपड़े कैसे धोऊंगी मैं? कंचन अपने पति के पास जाकर कहती है, रवि देखो ना, वॉशिंग मशीन फिर से खराब हो गई है, अभी सारे कपड़े धोए भी नहीं है मैंने, अब मैं क्या करूं? तो हाथ से धो लो ना। अच्छा, मैं सुबह का काम सारा करके गई हूँ, ऑफिस से थकी हारी आई हूँ, मेरा कपड़े धोने का मन नहीं कर रहा था, लेकिन मैंने फिर भी मशीन लगा ली। अब आप बोल रहे हो कि मैं हाथ से धो लूं, तो क्या करोगी? ऐसे ही कपड़े छोड़ दोगी क्या? हाँ छोड़ दूंगी, लेकिन अब मैं हाथ से नहीं धोऊंगी। आपको मैंने कितनी बार बोला है कि ये वॉशिंग मशीन पुरानी हो गई है, एक नई वॉशिंग मशीन ले आओ, पर नहीं, आपने तो एक बात मेरी नहीं सुनी। देखो कंचन, हम बेवजह खर्च नहीं कर सकते हैं। दो दो जवान बहनें हैं मेरी, हमें उनको भी देखना है। आपकी जवान बहनें मेरे लिए मुसीबत बन गई है। मेरी जरूरत का सारा सामान आपको और आपकी माँ को तो फिजूल खर्ची लगता है, पर आपकी बहनें जितना चाहे मर्जी पैसा उड़ा ले, वह नहीं दिखाई देता आपको। कंचन, तुम सुनती क्यों नहीं हो मेरी बातें? सुबह किसी मशीन ठीक करने वाले को बुला लेंगे। क्यों दिमाग खराब कर रही हो मेरा? मुझे नहीं सुननी आपकी कोई बात। कपड़े पड़े हैं, धो देना, मैं खाना बनाने जा रही हूँ, नहीं तो आपकी माँ और बहनें मेरे ऊपर चिल्लाएगी। इसके बाद कंचन किचन में खाना बनाने के लिए चली जाती है। तभी वहां पर हीना और मीना आकर अपनी भाभी से कहती है, क्या बना रही हो भाभी? बैगन का भरता। भाभी, बैगन का भरता मुझे नहीं पसंद, कुछ और बना दो। कुछ और का नाम भी कुछ होगा ना। भाभी आप मटर पनीर बना दो। इतने में मीना कहती है, हाँ भाभी, आपके हाथ का मटर पनीर मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन आज ना तो घर पर मटर है और ना ही पनीर, इसीलिए आज बैगन का भरता ही खा लो। भाभी आपसे तो कुछ बोलना ही बेकार है, हम माँ के पास जाते हैं, वही सीधा करेगी आपको। अरे मेरे पास कोई जादू की छड़ी नहीं है जो मैं घुमाऊं और सारा सामान ले आऊं, जो पड़ा है वही बनाऊंगी, इसीलिए चुपचाप खा लो। लेकिन मीना और हीना मुंह बनाकर वहां से सीधे अपनी माँ के पास जाकर कंचन की शिकायत करती है। बेटियों की बात सुनकर गिरजा जी सीधे कंचन के पास आती है और कंचन से कहती है, कंचन मैंने तुमसे पहले भी बोला है, जो भी खाना बनाओगी मेरी बेटियों की मर्जी से बनाओगी। कुछ ही दिनों की मेहमान है वो, जब उनकी शादी हो जाएगी तब तो नहीं आएगी वह अपनी मर्जी का खाना खाने। पता नहीं मेरी बच्ची को कैसा ससुराल मिले, इसीलिए बना दे जो भी बोल रही है। सास की बातें सुनकर कंचन मन में ही बड़बड़ाती है, ससुराल भेजने के लिए पहले थोड़ी तमीज तो सिखा दो। अगर ससुराल में ऐसी हरकतें की तो दो दिन भी टिक नहीं पाएगी वहाँ। कंचन को अपनी मर्जी से कुछ करने की इजाजत नहीं थी। एक दिन वह अपनी मर्जी से अपने लिए झुमके लेकर आती है। सभी झुमके देकर उसे कहने लगते हैं, कंचन मैंने तुमसे कहा था ना कि इतना खर्चा मत किया करो, बहू कभी दूसरों की बात सुन लिया करो। तुम्हें सभी मना करते हैं पर तुम वही करती हो जो तुम्हारा मन करता है। माँ जी, आज तक आप लोगों ने मेरे मन की मुझे करने कहाँ दी है, मैंने वही किया है जो आपने कहा है। आज मैंने अपने लिए कान के झुमके क्या खरीद लिए, आप लोगों ने तो मेरे ऊपर अदालत ही बिठा दी। क्या मैं इस घर में अपनी मर्जी से छोटी सी चीज भी नहीं खरीद सकती हूँ? ये कहकर कंचन वहां से चली जाती है। रात को हीना और मीना कंचन के झुमके चुरा लेती है। हीना कहती है, अरे भाभी के ऊपर ये झुमके बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे, इन्हें तो मैं पहनूंगी। सुबह जब कंचन उठती है तो उसे वो अपने झुमके नहीं मिलते हैं। कंचन को शक हो जाता है कि उसके झुमके उसके नंदों ने ही उठाए होंगे। कंचन अपनी नंदों के कमरे में जाकर देखती है तो उसे वहां झुमके मिल जाते हैं। तुम लोगों को झुमके चाहिए थे तो तुमसे नहीं मांग सकती थी, चोरी करने की क्या जरूरत थी? चोरी? भाभी आपको शर्म नहीं आती हम दोनों के ऊपर इतना घटिया इल्जाम लगाते हुए? बहू तुझे शर्म नहीं आ रही मेरी बेटियों को इस तरह से बात करते हुए? मेरी बेटियां चोर नहीं है, तू ही अपने मायके से यही सीख कर आई है। मेरी बेटियों से अच्छे से बात करना। हाँ कंचन, तुम पढ़ी लिखी हो, जॉब करती हो, अगर बाहर किसी ने तुम्हें ऐसे बात करते देख लिया तो वो लोग क्या सोचेंगे? और हीना और मीना तुम्हारी ननद है, उससे अच्छे तरह से बात किया करो। कंचन की इसमें कोई गलती नहीं थी, लेकिन फिर भी सारा परिवार उसे ही सुनाता चला गया। ससुराल वालों की इतनी बातें सुनकर कंचन ने भी सोच लिया, जो उसके साथ जैसा करेगा वह भी उसके साथ वैसा ही करेगी। भाड़ में गया ससुराल, भाड़ में गए ससुराल वाले, इन लोगों की मर्जी के बिना मैं सांस भी नहीं ले सकती। अब मैं इन्हें ऐसा मजा चखाऊंगी।
उस दिन के बाद से कंचन ने घर पर पैसा देना बंद कर दिया और साथ में घर का काम करना भी बंद कर दिया। अगले दिन गिरजा जी ने अपने बहू कंचन से कहा, बहू तुमने ऑफिस से आकर खाना नहीं बनाया, बहुत देर हो गई है, खाना बना दे। आपकी लाडली बेटियां घर पर पड़ी पड़ी क्या करती है, उनसे बनवा लीजिए, मैं नहीं बना सकती। आज ऑफिस में बहुत काम था, थक गई हूँ। बहू उन दोनों को खाना बनाने कहाँ आता है, तुझे तो पता ही है। हाँ माँ जी, मुझे पता है, उन्हें सिर्फ खाना खाना आता है, बनाना नहीं। आप उनकी शादी करना चाहती हो तो कब सिखाएंगी उन्हें खाना बनाना? अगर उनका ससुराल भी मेरे ससुराल जैसा हुआ तो लाइफ बर्बाद हो जाएगी उन दोनों की। इतना कहते ही कंचन अपने कमरे में चली जाती है। वहाँ रवि उसे कहता है, अरे कंचन, तुमने इतनी सारी साड़ियाँ क्यों ले ली? तुम्हें कहा है कि बचत करना सीखो, मुझे अपनी दोनों बहनों की शादी करनी है। अरे आपकी बहनें हैं, आप ही सोचो उनके बारे में। आपकी बहनों के चक्कर में ना ही मैं अपनी खुशियों और जरूरतों का समझौता करूंगी, और वो भी ऐसी बहनें जो एक नंबर की चोर और बदतमीज हो। गिरजा का पूरा घर उसका बेटा और बहू संभालते थे। अब कंचन ने तो सास को पैसे देना बंद कर दिया। अकेले रवि के पैसों से घर चलाने में बहुत दिक्कत आ रही थी। सुबह खाना खाते वक्त हिना और मीना कहती है, माँ मुझे ये नाश्ता नहीं करना, आप आलू के पराठे बनाओ ना। हाँ माँ बना दो ना प्लीज। चुपचाप से जो मिला है वो खा लो, नहीं तो कल से ये भी बंद कर दूंगी। एक तो तुम्हारी भाभी ने पैसे देना बंद कर दिया है और रवि के पैसों से घर चलाना मुश्किल हो रहा है, और ऊपर से तुम दोनों की फरमाइश है कि खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। गिरजा जी अपनी बहू और घर के खर्चों को लेकर बहुत परेशान रहने लगती है। उसे इस समस्या से निकलने का बस एक ही उपाय सूझा कि वह जल्द से जल्द अपनी दोनों बेटियों को इस घर से विदा कर दे। कुछ दिनों बाद गिरजा जी अपनी बेटियों से कहती है, हिना और मीना तुम जाकर जल्दी से तैयार हो जाओ, तुम्हें देखने के लिए लड़की वाले आ रहे हैं। माँ आपसे बिना हमसे पूछे लड़की वालों को क्यों बुलाया? तुम दोनों को अगर मेरे हाथों से मार नहीं खानी है तो चुपचाप जाकर तैयार हो जाओ। गिरजा मन में ही सोचती है कि अगर लड़की वाले ने हाँ कर दी तो एक महीने के अंदर ही दोनों को विदा कर दूंगी, फिर मेरी सारी जिम्मेदारी खत्म। ऐसा ही होता है। गिरजा जी कुछ दिनों बाद अपनी दोनों बेटियों की शादी कर देती है, जिससे कंचन को बहुत राहत मिलती है और वह फिर से हंसी खुशी अपने घर वालों के साथ मिलकर रहने लगती है। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।